Hello welcome to Academylance guys. आज है आपका लेक्चर नंबर सिक्स और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं relationship between wavelength in two media. मतलब अगर हमारे पास दो मीडियम है, जैसा आपको पता है कि जब refraction होता है तो उसमें दो मीडियम होते हैं, फर्स्ट मीडियम होता है और सेकंड मीडियम होता है। तो उनमें जो वेवलेंथ है उनमें क्या रिलेशन होने वाला है वो हम इस आर्टिकल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो शुरू कर लेते हैं और सारे पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि वेवलेंथ का क्या रिलेशन होने वाला है। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि रे ऑफ लाइट क्या है, किसी मीडियम वन से किसी मीडियम टू में क्या जाएगी। और सपोज करिए यहाँ पे वेवलेंथ लैम्डा है और यहाँ वेवलेंथ लैम्डा डैश है, तो आपको लैम्डा और लैम्डा डैश में क्या है रिलेशन क्या है फाइंड करना है। करना आपको ये है, ये तो बात आपको समझ में आ गई। तो हम कंसीडर कर लेते हैं कि जो हमारे पास फर्स्ट मीडियम है वो क्या है, एयर है, और जो सेकंड मीडियम है वो हमारे पास कोई एक सिंपल मीडियम है। तो आप देखिए क्या कर लीजिए, आप फर्स्ट मीडियम को एयर कंसीडर कर लीजिए और उसमें फ्रीक्वेंसी एफ, वेवलेंथ लैम्डा और स्पीड ऑफ लाइट को सी कंसीडर कर लीजिए। एयर है इसलिए स्पीड ऑफ लाइट क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। सिमिलरली आप एक कोई मीडियम कंसीडर कर लीजिए, उसमें आप फ्रीक्वेंसी एफ ले लीजिए, वेवलेंथ आप लैम्डा डैश ले लीजिए और स्पीड जो ले लीजिए आप वो हो जाएगा वी। अब देखिए आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको मैंने लास्ट टाइम पे बताया था कि जो फ्रीक्वेंसी होता है वो मीडियम में क्या है चेंज नहीं होता है, मतलब जो फ्रीक्वेंसी एयर में होगा वही फ्रीक्वेंसी अदर मीडियम में होगा। तो इसलिए यहाँ पर क्या फ्रीक्वेंसी क्या है एफ एफ क्या है सेम लिया गया है। तो देखिए अब आप क्या करेंगे, आप फर्स्ट मीडियम के लिए और सेकंड मीडियम के लिए फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला लिखिए। फ्रीक्वेंसी देखिए क्या होगा, फ्रीक्वेंसी होगा आपका सी अपॉन लैम्डा, फ्रीक्वेंसी आपका होगा सी अपॉन लैम्डा, इसको डाल दीजिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फिर सिमिलरली आप इस मीडियम के लिए रिलेशन लिखिए फ्रीक्वेंसी का, फ्रीक्वेंसी होगा v upon lambda dash, इसको आप डाल दीजिए इक्वेशन नंबर टू। अब आप इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को कंपेयर कर दीजिए। आप देखिए एल एच एस में आपका क्या है फ्रीक्वेंसी एफ है, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड देखिए क्या हो जाएगा आपका, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू अगर आप इसको देखते हैं तो आपका देखिए सी अपॉन लैम्डा की वैल्यू इक्वल हो जाएगी v upon lambda dash के। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको लैम्डा फाइंड करना है। देखिए कैसे निकालेंगे, तो आप देखिए क्या करिए, आप लैम्डा डैश फाइंड करिए। देखिए लैम्डा डैश आपका हो जाएगा v upon C lambda. देखिए क्या किया, इस लैम्डा डैश को हमने क्या है इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कराया, सी नीचे आ गया और ये लैम्डा ऊपर चला गया। तो देखिए v अपनी जगह, c इधर आ गया v बाई सी और लैम्डा इधर चला गया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से। तो लैम्डा डैश इक्वल टू हो गया v upon c into lambda. अब देखिए अब आप क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में लैम्डा डैश इक्वल टू लिखिए लैम्डा अपॉन जो ये आपका वी है इसको आप क्या डिनोमिनेटर में ले आ सकते हैं। आप उल्टा सोचिए, आपको पता होगा कि जो सबसे नीचे टर्म होता है वो सबसे ऊपर जाता है। तो देखिए ये जो टर्म है ये सबसे नीचे आ गया है। तो अब आपको पता है कि c अपॉन we को आप क्या कहते हैं, c अपॉन we को कहते हो आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो लैम्डा डैश इक्वल टू हो जाएगा लैम्डा अपॉन म्यू। म्यू क्या है आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो ये आपका रिलेशनशिप आ गया लैम्डा के लिए। लैम्डा क्या है, वेवलेंथ। तो यही आपको निकालना था, relationship between wavelength in two medium. तो ध्यान रखेंगे जो रिलेशन आया है आपका वो आया lambda dash equal to lambda upon mu. मतलब आपके लिए देखिए क्या है, आपको क्या करना है, जब एयर में जो आपका वेवलेंथ है वो आपको लेना है और आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड करना है, तो आपका अदर मीडियम में जो वेवलेंथ है वो क्या है आपका आ जाएगा। तो गाइस ये आर्टिकल बहुत आसान है, बस आपको ध्यान ये रखना है, फर्स्ट मीडियम आपको एयर लेना है, सेकंड मीडियम आप कुछ भी ले सकते हैं। फर्स्ट मीडियम आपने एयर लिया है तो स्पीड ऑफ लाइट को आपको सी लेना पड़ेगा और जो आपकी वेवलेंथ है वो आपको लैम्डा लेना है। फिर जब आप नेक्स्ट मीडियम में आएंगे तो आपको देखिए क्या करना है, आपको पता है मीडियम है इसलिए स्पीड we. फिर जो आपका सेकंड मीडियम है उसमें आपको स्पीड we लेना है, जो आपको वेवलेंथ है वो लैम्डा डैश लेना है, फ्रीक्वेंसी आपका पहले की तरह एफ रहेगा क्योंकि मीडियम में फ्रीक्वेंसी कोई भी चेंज नहीं होता है। फिर आप क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकालेंगे फर्स्ट मीडियम के लिए, फिर आप फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकालेंगे सेकंड मीडियम से, दो इक्वेशन हो जाएंगे, दोनों को आप देखेंगे कि दोनों में एल एच एस एफ है तो दोनों को आप इक्वल कर देंगे, C upon lambda equal to V upon lambda dash. यहाँ से आप लैम्डा डैश निकालेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके तो आपका लैम्डा डैश आ जाएगा V upon C into lambda. इस वी को सबसे नीचे आप ले जाएंगे तो lambda dash equal to lambda upon C upon V हो जाएगा। सी अपॉन we को आप कहते हो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को रिप्रेजेंट करते हो म्यू से, तो lambda dash equal to lambda upon mu. Guys जब आप सी अपॉन we को क्या है म्यू लिखें तो आप ब्रैकेट में यहाँ मेंशन कर दीजिएगा कि C upon V equal to mu, जिससे कि जब एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करे तो उसको क्या है प्रॉपर वे में समझ में सारी चीज़ आ सके। गाइस उम्मीद है कि आपको ये आर्टिकल काफ़ी अच्छे समझ में आया होगा। गाइस यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो नीचे आप comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। और गाइस ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।